हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? तो आज जो क्रीम मैं आपके लिए लेकर आई हूँ biluma, इसके बारे में हम बात करेंगे डिटेल में कि ये क्रीम कैसे काम करती है, इसको हमको किस प्रॉब्लम पर यूज़ करना चाहिए, सब कुछ डिटेल में देखेंगे। सो video पूरा देखिएगा। अगर आप ये क्रीम यूज़ करने जा रहे हैं या फिर यूज़ कर रहे हैं, कैसे इसको यूज़ करना है, कितने टाइम इसका यूज़ करना है, कब इसको यूज़ करना बंद करना है, सब कुछ। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि देखिए काफ़ी लोग यूज़ करते हैं एंटी pigmentetion cream, लेकिन सही तरीके से यूज़ नहीं करने के कारण फिर उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ जाती है। सो, हम इतनी कॉस्टली क्रीम अगर यूज़ करते हैं और हमको results अच्छे नहीं मिले तो फिर क्या फ़ायदा है यूज़ करने का। तो इसीलिए आपको ये video पर अगर आप आए हैं तो आपको ये video पूरा देखना है और उसके बाद में अगर आप इस क्रीम को यूज़ करते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। सो, सबसे पहले अगर मैं बात करती हूँ तो जो biluma cream है ये एक एंटी pigmentetion cream है। जैसा कि नाम से आपको समझ में आ रहा है एंटी pigmentetion cream. अभी अगर इसके कंपोजिशंस की हम बात करते हैं तो इसमें है kojic acid dipalmitate, arbutin, liquorice, mulberry extract, tetrahydrocurcumin, artichoke extract. ठीक है, सो ये कंपोजिशंस यहाँ पर यूज़ की हुई है। सो हम देखते हैं किस तरह से वर्क करते हैं। सो सबसे पहले देखिए मैं आपको बता दूं कि ये क्रीम हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। सो इस क्रीम को हम यूज़ कर सकते हैं हाइपर पिगमेंटेशन में। जैसे किसी के बहुत ज़्यादा हाइपर पिगमेंटेशन है, किसी भी तरह की चोट आ जाती है, उसके बाद में जो धब्बे रह जाते हैं उसका ट्रीटमेंट करने के लिए हम ये वाली क्रीम यूज़ कर सकते हैं। सेकंड, हम इसका यूज़ कर सकते हैं टैन हुई स्किन के लिए। जब हम धूप में लंबे समय तक काम करते हैं तो हमारे स्किन पर बहुत ज़्यादा टैनिंग हो जाती है, उसको ओके करने के लिए आप biluma cream का यूज़ कर सकते हैं। थर्ड है डार्क सर्कल के लिए। देखिए अगर आपके बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल हैं तो वहाँ पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आपके डार्क सर्कल ठीक हो जाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको बिल्कुल सही तरीके से इसको यूज़ करना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि सिर्फ क्रीम यूज़ करनी है, उसका प्रॉपर तरीका हमको मालूम होना चाहिए, तभी वो क्रीम हमारे लिए यूज़फुल है। तो वो भी मैं आपको अभी बताने वाली हूँ। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर अगर आपको एल्बोज, हमारे नीज़ होते हैं, यहाँ पर आपको कालापन है तो वहाँ भी आप इनको यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी क्रीम है। फिफ्थ, ये मेलाज्मा के ट्रीटमेंट में हम यूज़ करते हैं, जैसे ब्लूइश ग्रेइश स्पॉट होते हैं ना, तो उस टाइप की अगर प्रॉब्लम है स्किन पर तो वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सिक्स्थ, आपके कोई भी घाव हो गया है और घाव के बाद में, घाव ठीक होने के बाद में हमारे बहुत ज़्यादा निशान रहता रह जाता है, तो ऐसे निशान को ठीक करने के लिए हम ये वाली क्रीम यूज़ कर सकते हैं। सेवन्थ, आप एक्ने स्कार्स के लिए, जैसे हमारे एक्ने ठीक हो जाते हैं उसके बाद में उसके जो धब्बे रह जाते हैं तो उन धब्बों को ठीक करने के लिए आप ये वाली क्रीम यूज़ कर सकते हैं।
और कोई भी प्रॉब्लम अगर आपको है आपकी स्किन पर इस तरह की, जैसे कि आ, कोई भी धब्बे हैं, डार्क ब्राउन ब्लैक किसी भी टाइप के, या फिर किसी और तरह की प्रॉब्लम आपको है पिगमेंटेशन टाइप की, तो उनको ठीक करने के लिए आप ये वाली क्रीम यूज़ कर सकते हैं। अभी देखो हम देख लेते हैं कि इस क्रीम के बेनिफिट्स तो मैंने आपको बता दिए हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो देखिए, अगर आपको यूज़ करने के बाद में अगर आपको लग रहा है कि आपकी स्किन इरिटेट हो रही है, रेड हो रही है, जलन हो रही है, तो फिर आपको इसका यूज़ बंद कर देना है। फिर आपको ये क्रीम यूज़ नहीं करनी है, क्योंकि हो सकता है आपको ये रिएक्ट कर रही हो, आपको सूट नहीं कर रही हो। वैसे ऐसा कोई बहुत ज़्यादा इसका साइड इफ़ेक्ट देखा नहीं गया है, लेकिन अगर फिर भी आपको लगता है तो फिर आप यूज़ मत कीजिए। कौन कौन से स्किन टाइप्स पर यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, आप ऑल स्किन टाइप पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है या फिर कोई एलर्जेटिक आपकी स्किन है, तब आप इस क्रीम को यूज़ मत कीजिए, क्योंकि तब आपके लिए ये यूज़फुल नहीं होगी, आपकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। अब देखिए यहाँ पर हम देख लेते हैं कि हमें कितनी क्वांटिटी यूज़ करनी है। सो, क्रीम की आपको ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा भर भर के लगाओगे तो भर भर के रिजल्ट मिलेगा। आपको एक लिमिटेड क्वांटिटी जितनी आपके डॉक्टर ने आपको सजेस्ट की है, क्योंकि ऐसी कोई भी क्रीम कभी भी बिना डॉक्टर की सलाह की यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो जितनी क्वांटिटी आपको डॉक्टर ने सजेस्ट की है आप उतनी क्वांटिटी यूज़ कीजिए। और वैसे मैं आपको बता दूं, बिल्कुल आपको थिन लेयर जो भी आपके एरिया है जहां पर आपको इसको यूज़ करना है, बिल्कुल अच्छे से क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद में एक थिन लेयर आपको biluma cream की अप्लाई करनी है और उसको छोड़ देना है, ठीक है। कोई भी ओपन एरियाज़ में क्रीम नहीं जानी चाहिए, कोई भी आपके आँख, नाक, कान जो भी ओपन एरियाज़ होते हैं वहाँ पर ये क्रीम नहीं जानी चाहिए, क्योंकि इससे कोई भी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। आँखों में जाएगी तो आँखों में भी थोड़ी आपको जलन फील हो सकती है, आइज़ में थोड़ी वाटरी हो सकती है, तो ऐसी काफ़ी प्रॉब्लम्स एक बार हो जाती है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी विशेष रूप से ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट, इसको यूज़ कब करना है, तो देखिए इसको यूज़ आपको नाइट में करना है और मॉर्निंग में आपको धूप के कांटेक्ट में नहीं जाना है। धूप के कांटेक्ट में जाने से आपको बचना है, क्योंकि धूप के कांटेक्ट में जाने पर ये क्रीम ये आपकी स्किन पर रिएक्ट कर सकती है, आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है। सो धूप में निकलने से पहले आपको कंपलसरी सनस्क्रीन यूज़ करना है। आप कोई भी अच्छे ब्रांड का 40 एस पी एफ या 50 एस पी एफ वाला सनस्क्रीन यूज़ करेंगे और रात को आपको सिर्फ एक बार यूज़ करनी है। बाकी अगर क्वांटिटी आपको डॉक्टर ज़्यादा सजेस्ट करते हैं, जैसे डे में दो बार आपको सजेस्ट करते हैं, तो आप डे में दो टाइम यूज़ कर सकते हैं। बाकी देखिए डॉक्टर आपको लॉन्ग टाइम के यूज़ के लिए बोल सकते हैं, लेकिन स्किन आपकी है, जिम्मेदारी आपकी है। अगर आपको कोई तकलीफ़ होती है तो फिर आप या तो डॉक्टर से कंसल्ट करें या फिर आप अपने स्तर पर इस क्रीम का यूज़ बंद कर दें, क्योंकि हो सकता है डॉक्टर ने बता दिया लेकिन अगर आपकी स्किन पर कोई प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि एक हो सकता है एक व्यक्ति के ये चीज़ सही काम करी हो लेकिन हो सकता है आपके ऊपर वही चीज़ सही काम नहीं कर रही हो, तो ये आपको आपकी स्किन को देखना है और उसके अनुसार आपको इसको यूज़ करना है। क्योंकि कई बार डॉक्टर दो तीन महीने के लिए भी हमको ये क्रीम सजेस्ट कर देते हैं, बट अगर सूट नहीं करे तो फिर आपको ये क्रीम का यूज़ बंद कर देना है। ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, इसमें आपको बिल्कुल लापरवाही नहीं करनी है, क्योंकि हमारी स्किन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हमारा व्यक्तित्व का एक हिस्सा है। नेक्स्ट इसकी प्राइस की अगर हम बात करते हैं तो ये हमको मिलती है फाइव सेवेंटी रुपीज़ की, जो कोई भी मेडिकल स्टोर से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन आपको परफेक्टली मिल जाती है तो आप ऑनलाइन भी इसको मंगवा सकते हैं। अब देखिए स्किन आप इसको रोज़ यूज़ कर सकते हैं, तो ये आपको आपके डॉक्टर सजेस्ट करेंगे, ये मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। और बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम आपको इसको यूज़ नहीं करना है, कुछ टाइम आपको इसको यूज़ करना है, अपनी स्किन को एडिक्ट नहीं करना है। नेक्स्ट देखिए, काफ़ी लोग क्या होता है ना कि हर किसी के देखा देखी यूज़ करने लगते हैं कि किसी दूसरे पर्सन ने यूज़ की है तो मैं भी ये क्रीम यूज़ कर लेता हूँ क्योंकि उसका फेस सही हो गया या फिर मैं कर लेती हूँ। मैंने बहुत देखा है ये वाला देखा देखी वाला सीन बहुत ज़्यादा चलता है, लेकिन हर किसी का स्किन टाइप अलग है, हर किसी का अपना स्किन का टेक्सचर है, आपका टाइप अलग है, तो ये चीज़ें भी आपको देखनी होगी ना। सिर्फ आपने क्रीम देखी है, ये नहीं देखा कि आप उससे कितने डिफरेंट हैं। ठीक है, थोड़ा बहुत अगर आप स्किन कलर लिफ्ट करना चाहते हैं तो वो अच्छी बात है। बाकी अगर आप सोचते हैं कि काला इंसान गोरा हो जाता है तो देखो गाइज़ वो पॉसिबल नहीं होता है, ऐसा किसी भी क्रीम से पॉसिबल नहीं है। मैंने काफ़ी लोगों को देखा है कि बिना डॉक्टर के सजेशन के स्टेरॉइड बेस्ड क्रीम यूज़ करते हैं और बाद में उनको काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि कभी भी डॉक्टर के सजेशन के बिना आप इस टाइप की क्रीम यूज़ मत कीजिए। जितनी आपको डॉक्टर ने क्वांटिटी सजेस्ट की है उतनी आप यूज़ कीजिए। आपको अगर रिज़ल्ट अच्छे नहीं मिल रहे हैं तो बंद कर दीजिए, साइड इफ़ेक्ट मिल रहे हैं डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, लेकिन कभी भी इस मामले में लापरवाही नहीं कीजिए, क्योंकि हमारे स्किन हमारे व्यक्तित्व का हिस्सा है, हमारा कॉन्फिडेंस इससे बढ़ता है। अगर हमारी स्किन अच्छी होती है, हमारा फेस अच्छा होता है, हमारा आ, कोई भी हमारे स्किन पर प्रॉब्लमेटिक होती है तो उससे हम कहीं ना कहीं थोड़ा सा नर्वस हो जाते हैं। काफ़ी लोगों को मैंने देखा है जिनकी ऐसी प्रॉब्लम्स होती है वो लोग काफ़ी नर्वस फील करते हैं। तो आप यूज़ कीजिए, मैं मना नहीं कर रही हूँ, लेकिन डॉक्टर से कंसल्ट करके यूज़ कीजिए, क्योंकि वो सब कुछ आपके बारे में जानकर और फिर आपको कोई भी दवा या क्रीम सजेस्ट करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो यूज़फुल।